Welcome to PRATAP CLASSES। दोस्तों, PRATAP CLASSES के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज है 18 नवंबर 2023 और 18 नवंबर 2023 के जितने भी इंडिया और वर्ल्ड के जो Current affairs के क्वेश्चन बनते हैं, आज उनका हम डिस्कशन करेंगे। पूरा वीडियो ध्यान से देखना और लास्ट में आपसे क्वेश्चन पूछूंगा जिनके जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना होगा। आज अपने पढ़ेंगे कि भारत श्रीलंका संयुक्त सैन्य अभ्यास मित्र शक्ति 2023, भारतीय नौसेना की चौथी पनडुब्बी अमिनी लॉन्च और पादप स्वास्थ्य प्रबंधन पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन 2023, इनकी आज हम चर्चा करेंगे। तो फिर डेली आपको निरंतर पूरे लेटेस्ट न्यूज के साथ सुबह छह बजकर तीस मिनट पर आपको लाइव क्लास मिलती है। तो सारे विद्यार्थी एक बार वीडियो को लाइक शेयर करेंगे और जो भी विद्यार्थी हमारे चैनल पर नहीं है तो जरूर आप चैनल को सब्सक्राइब करें और इसके पास लगे बेल आइकन का घंटा दबाएं ताकि हम जैसे वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा। तो स्टार्ट करें आज की क्लास 18 नवंबर 2023। सभी साथियों को गुड मॉर्निंग। सबसे पहले हम कल के क्वेश्चनों को रिवाइज कर लेते हैं। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के अनुसार भारत कब तक दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनेगा? तो 2027 तक। किस लेखक को पहला life time distinguished the peace award से सम्मानित किया गया? तो ये किया गया सलमान रुश्दी को। नौवां भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव जनवरी 2024 में किस शहर में आयोजित किया जाएगा? तो ये होगा फरीदाबाद, हरियाणा में। किसने शिवाजी स्टेडियम में तीसरी हॉकी इंडिया सीनियर महिला चैंपियनशिप 2023 का उद्घाटन किया? तो ये पेट्रोलियम मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे ज्यादा शतक जड़ने वाले दुनिया के इकलौते बल्लेबाज कौन बन गए? तो विराट कोहली। कौन सा बैंक आरबीआई के इनोवेटिव अकाउंट एग्रीगेटर फ्रेमवर्क को अपनाने में अग्रणी बन गया? तो वो है इंडसइंड बैंक। भारत ने शहरी बुनियादी ढांचे के विकास के लिए किसके साथ 400 मिलियन डॉलर का समझौता किया? तो ये किया एशियाई विकास बैंक के साथ। तो ये आपको पता है। उपभोक्ता मूल्य सूचकांक द्वारा मापी गई भारत की खुदरा मुद्रास्फीति अक्टूबर में कितने प्रतिशत है? तो ये 4.87 प्रतिशत। किस लिमिटेड ने दुनिया के पहले जहाज से जहाज तरलीकृत प्राकृतिक गैस हस्तांतरण को सफलतापूर्वक निष्पादित किया? तो ये किया है गेल लिमिटेड ने। ये थे कल के क्वेश्चनों का रिवाइज हमने कर लिया। ये क्वेश्चन भी आपको टेलीग्राम पर मिल गए और रोज शाम आपको टेलीग्राम पर इंडिया और वर्ल्ड की ज्योग्राफी की क्विज भी आपको टेलीग्राम पर मिलती है। तो बढ़िया तरीके से आप शाम को क्विज किया करो, क्योंकि आपको 10 क्वेश्चन डेली मिल रहे हैं। तो आपको वो क्विज करोगे ना तो आपको क्या लगभग भारत और जो विश्व की ज्योग्राफी वो एकदम क्लियर हो जाएगी। एक महीने तक आपके लिए ज्योग्राफी चलेगी, उसके बाद में अपने हिस्ट्री है वो स्टार्ट है करेंगे। तो टेलीग्राम ग्रुप को आप ज्वाइन करें, कोई सूचना आती है, कोई लिंक आता है और कोई हमारी जो नई टेस्ट सीरीज लॉन्च होती है उसका App के अंदर टे, टेलीग्राम पर आपको सूचना दी जाती है। तो एनसीईआरटी बुक पर आपको लगातार यूट्यूब पर क्लासें मिल रही है और आपको टेस्ट भी आपको लगातार इसके अंदर दिए जा रहे हैं। तो बढ़िया तरीके से ये सौ रुपए के अंदर टेस्ट सीरीज है और एक साल की इसकी वैलिडिटी है। तो प्ले स्टोर से आप PRATAP CLASSES App को डाउनलोड करें और इस टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कर सकते हैं। आज की क्लास का पहला क्वेश्चन देखो आपके सामने। हाल ही में भारत और श्रीलंका के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास मित्र शक्ति 2023 कहां पर शुरू हुआ है? तो भारत और श्रीलंका के बीच में एक संयुक्त सैन्य अभ्यास मित्र शक्ति 2023 और इसकी शुरुआत हो चुकी है पुणे के अंदर। कहां पर हो चुकी है? ऑप्शन नंबर एक, पुणे के अंदर भारत और श्रीलंका के बीच में संयुक्त सैन्य अभ्यास जिसका नाम है मित्र शक्ति 2023 और इसकी अभी शुरुआत हो चुकी है। देखो, भारत श्रीलंका संयुक्त मित्र शक्ति ये संयुक्त अभ्यास है। मित्र शक्ति अभ्यास पुणे के औंध में शुरू हो चुका है। इसका नौवां संस्करण के इस अभ्यास को 16 से 29 नवंबर के बीच पुणे के औंध में इसका आयोजन किया जाएगा। तो 16 नवंबर से स्टार्ट हो चुका है और 29 नवंबर तक इसका आयोजन होगा। इस अभ्यास में भारतीय टुकड़ी के 120 सैन्य कर्मियों सहित भारत और श्रीलंकाई वायुसेना के क्रमशः 15 और 5 कर्मी इस अभ्यास में भाग ले रहे हैं और इस अभ्यास को संयुक्त राष्ट्र चार्टर के अध्याय सेवन के अनुरूप इसका आयोजन किया जा रहा है। जो पिछला संस्करण है वो श्रीलंका के अंदर आयोजित हुआ था, ठीक है, और ये अब की बार जो नौवां संस्करण है ये अब की बार पुणे के अंदर आयोजित हो रहा है। कौन सा अभ्यास है? मित्र शक्ति 2023। हाल ही में 2024 के लिए छियानवे ऑस्कर पुरस्कारों के मेजबान कौन बने हैं? तो अभी 2024 के लिए छियानवे ऑस्कर पुरस्कारों के मेजबान की विजेता उसमें घोषित किया गया। तो इसमें मेजबान कौन बनेंगे? तो वो बनेंगे Jimmy Kimmel. Option number C कौन बनेंगे? ये तस्वीर के अंदर आप देख सकते हो, ये हैं जिम्मी किमेल और इनको 2024 के लिए छियानवे ऑस्कर पुरस्कारों में मेजबान के रूप में इनको चुना गया है। किसको? जिम्मी किमेल को। देखो मुख्य तथ्य, Academy of Motion Pictures Art and Sciences ने घोषणा की है कि जिम्मी किमेल को 2024 में छियानवे अकादमी पुरस्कारों के मेजबान है इनको बनाया गया, जो उनका लगातार दूसरा और कुल मिलाकर ये चौथा वर्ष है, यानी कि इस साल का उनको चौथा ये छियानवे अकादमी पुरस्कारों में मेजबान है बनाया गया। तो इसकी दिनांक 10 मार्च 2024 को ये घोषित होंगे पुरस्कार। स्थान कहाँ पर है? हॉलीवुड में डॉल्बी थिएटर में। और मेजबान कौन बन गया? जिम्मी किमेल इसके मेजबान है चुने गए हैं। तो तारीख आपको याद रखना है 10 मार्च 2024। हाल में पादप स्वास्थ्य प्रबंधन पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन 2023 किस शहर में आयोजित हुआ है? हाल ही में पादप स्वास्थ्य प्रबंधन पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन 2023 किस शहर में आयोजित हुआ? तो ये हुआ है हैदराबाद के अंदर। कहां पर हुआ है? ऑप्शन नंबर एक, हैदराबाद के अंदर इसका आयोजन किया गया है। देखो, पादप स्वास्थ्य प्रबंधन पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन आई सी पी एच एम 2023 15 से 18 नवंबर 2023 तक हैदराबाद, भारत में इसका आयोजन हुआ। तो आज 18 नवंबर है, 15 से स्टार्ट हुआ और आज 18 नवंबर तक इसका आयोजन होगा। यह महत्वपूर्ण आयोजन plant protection association of India द्वारा आयोजित किया जाता है, जो राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पौधों की सुरक्षा को आगे बढ़ाने में 50 वर्षों की समृद्ध विरासत वाली संस्था है। यानी कि ये क्या है, पौधों की सुरक्षा को आगे बढ़ाने के लिए 50 वर्षों का एक इनको क्या है, समृद्ध विरासत है, इसलिए उन्होंने क्या है, पादप स्वास्थ्य प्रबंधन पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन है हैदराबाद के अंदर इसका आयोजन हुआ है। हाल में भारतीय नौसेना की चौथी पनडुब्बी रोधी युद्धक विमान जिसका नाम है अमीनी, ये इसको कहाँ से लॉन्च किया गया? तो भारतीय नौसेना की एक चौथी पनडुब्बी है रोधी युद्धक विमान जिसका नाम है अमीनी और इसको लॉन्च किया गया है कट्टुपल्ली तमिलनाडु से। कहाँ से? कट्टुपल्ली है तमिलनाडु के अंदर इसको लॉन्च किया गया। ये देखो तस्वीर के अंदर आप देख सकते हो, ये भारतीय नौसेना की चौथी पनडुब्बी है, कौन सी? अमीनी, और इसको कट्टुपल्ली तमिलनाडु से लॉन्च किया गया। देखो ये स्वदेशी जहाज निर्माण पहल के माध्यम से नौसेना की ताकत को बढ़ाते हुए पनडुब्बी रोधी युद्ध सेलो वाटरक्राफ्ट परियोजना के चौथे पोत अमीनी को कट्टुपल्ली में सफलतापूर्वक इसको लॉन्च किया गया। मटेरियल के प्रमुख वाइस एडमिरल हैं संदीप नेथानी की अध्यक्षता में लॉन्च समारोह ने स्वदेशी जहाज निर्माण की दिशा में प्रयासों की परिणति को प्रदर्शित इसके अंदर किया गया। तो याद रखना भारतीय नौसेना की ये चौथी पनडुब्बी है जिसका नाम है, क्या नाम है? अमीनी, और इसको क्या है, कट्टुपल्ली तमिलनाडु में सफलतापूर्वक इसको लॉन्च किया गया। नेक्स्ट देखो, हाल ही में किस राज्य सरकार ने सुरेश वाडकर को लता मंगेशकर पुरस्कार के लिए चुना है? किसने? तो ये चुना है महाराष्ट्र की राज्य सरकार ने। आपको पता है महाराष्ट्र की राज्य सरकार ने सुरेश वाडकर, ये तस्वीर के अंदर आप देख सकते हो, ये है सुरेश वाडकर और इनको क्या है, लता मंगेशकर पुरस्कार के लिए चुना। किसने चुना है? महाराष्ट्र की राज्य सरकार ने। देखो महाराष्ट्र सरकार ने अनुभवी पार्श्व गायक हैं ये, राष्ट्रीय पुरस्कार विजेता हैं ये सुरेश ईश्वर वाडकर, उनको 2023 के अपने प्रतिष्ठित ज्ञान सामग्री लता मंगेशकर पुरस्कार के लिए उनको चुना गया। और इसमें सांस्कृतिक मंत्रालयों के मंत्री हैं सुधीर मुंगटीवार ने इसकी घोषणा की है। तो इस पुरस्कार की उन्होंने घोषणा की है, तो ये किसको दिया गया? सुरेश ईश्वर वाडकर को यह पुरस्कार है दिया गया। किस देश के राष्ट्रपति ने शकुंतला एल बाया को संयुक्त राज्य परिषद के प्रशासनिक सम्मेलन के सदस्य के रूप में नियुक्त किया है? ये तस्वीर के अंदर आप देख सकते हो, इनका नाम है शकुंतला एल बाया और ये क्या है, संयुक्त राज्य परिषद के प्रशासनिक सम्मेलन के सदस्य के रूप में नियुक्त हुए। और किस देश के राष्ट्रपति ने इनको नियुक्त किया? तो ये किया अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन ने। किसने? अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन ने इनको नियुक्त किया है।
देखो, अमेरिका के राष्ट्रपति जो बिडेन ने एक कुशल और समर्पित कानूनी पेशेवर शकुंतला एल भाया को संयुक्त राज्य परिषद के प्रशासनिक सम्मेलन के सदस्य के रूप में नियुक्त किया है। तो एक पॉइंट आपको इसमें याद रखना है। मालदीव के राष्ट्रपति के शपथ ग्रहण समारोह में किस केंद्रीय मंत्री ने भारत का प्रतिनिधित्व किया था? तो मालदीव के नए राष्ट्रपति बन चुके हैं, तो मालदीव के नए राष्ट्रपति बने हैं, उन्होंने क्या है शपथ ग्रहण समारोह के अंदर है किस केंद्रीय मंत्री ने भारत का प्रतिनिधित्व किया? तो अपने भारत की तरफ से प्रतिनिधित्व किया है किरेन रिजिजू ने। ऑप्शन नंबर सी। किसने? पृथ्वी विज्ञान मंत्री हैं अपने, अभी वर्तमान में पृथ्वी विज्ञान मंत्री हैं किरेन रिजिजू, और उन्होंने क्या है मालदीव के राष्ट्रपति के शपथ ग्रहण समारोह के अंदर है भारत का प्रतिनिधित्व इन्होंने किया है। और वर्तमान में केंद्रीय मंत्री कौन है? अर्जुन राम मेघवाल। देखो मुख्य तथ्य, केंद्रीय पृथ्वी विज्ञान मंत्री किरेन रिजिजू ने नवनिर्वाचित राष्ट्रपति मोहम्मद मुइज़ के शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होने के लिए मालदीव पहुंचे और विदेश मंत्रालय निर्वाचित राष्ट्रपति के कार्यालय के वरिष्ठ अधिकारियों ने उनका स्वागत किया है। तो याद रखना कौन पहुंचे? किरेन रिजिजू। अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ फीफा अकादमी 21 नवंबर को किस शहर में लॉन्च की जाएगी? तो अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ द्वारा जो फीफा अकादमी है वो 21 नवंबर को किस शहर में लॉन्च की जाएगी? तो ये लॉन्च की जाएगी भुवनेश्वर के अंदर। कहाँ पर है ये भुवनेश्वर है? ये भुवनेश्वर है उड़ीसा के अंदर है। ये तस्वीर के अंदर आप देख सकते हो, ये अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ के अध्यक्ष कौन है? कल्याण चौबे। और ये क्या है फीफा अकादमी, जो फीफा अकादमी है ये 21 नवंबर को भुवनेश्वर के अंदर है लॉन्च की जाएगी। देखो देखो मुख्य तथ्य, महान फुटबॉल कोच अर्सनट वेंगनर, वेंगर ये आपको नाम याद रखना है। तो महान फुटबॉल कोच है और आर्सेन वेंगर 21 नवंबर को भुवनेश्वर में वैश्विक फुटबॉल संस्था फीफा की प्रतिभा विकास योजना के तहत शुरू की जाने वाली AIFM यानी कि अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ फीफा अकादमी का उद्घाटन करेंगे। तो ये महान फुटबॉल के कोच है, याद रखना आर्सेन वेंगर, ये क्या है इस अकादमी का उद्घाटन करेंगे। भारतीय फुटबॉल में युवा विकास से जुड़ी संस्थाओं के अलावा ISL यानी कि इंडियन सुपर लीग और आई लीग क्लबों से मुलाकात भी करेंगे। तो ये आर्सन जो वेगनर है ये 21 से 23 नवंबर तक नहीं भारत के अंदर रहेंगे और ये भुवनेश्वर के अंदर इसका उद्घाटन करेंगे। तो ये अलग अलग जो जुड़ी इनसे संस्था है उनसे ये मुलाकात भी करेंगे। हाल ही में वनडे में सात विकेट चटकाने वाले पहले भारतीय गेंदबाज कौन बने हैं? ये तो आपने आईसीसी वर्ल्ड कप देखा होगा, उसके अंदर सात विकेट चटकाने वाले पहले भारतीय गेंदबाज बन गए मोहम्मद शमी। और भारत और ऑस्ट्रेलिया का आपको पता है, भारत और ऑस्ट्रेलिया का वनडे जो फाइनल है वो 19 नवंबर यानी कि कल 19 नवंबर को इनका फाइनल खेला जाएगा। तब अपने देखेंगे कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में आईसीसी वर्ल्ड कप का खिताब कौन जीता है। तो अपने पूरी अपनी आशा करेंगे जो अपनी भारतीय टीम है वो यह वनडे वर्ल्ड कप है जीते।
Mohammed Shami one day world cup विश्व कप 2023 के पहले सेमीफाइनल मैच में भारतीय क्रिकेट टीम के तेज गेंदबाज हैं ये। मोहम्मद शमी ने न्यूजीलैंड के क्रिकेट टीम के खिलाफ शानदार गेंदबाजी करते हुए सात विकेट अपने नाम किए और इस कप कप में सबसे ज्यादा पांच बार विकेट लेने वाले गेंदबाज भी बन चुके हैं। यानी कि जो ये वर्ल्ड कप चल रहा है ना अभी, इसमें भी सबसे ज्यादा इन्होंने पांच विकेट लेने वाले गेंदबाज है भी बन चुके हैं। तो याद रखना इसको बढ़िया तरीके से। अप्रैल से लेकर अक्टूबर 2023 के दौरान भारत के निर्यात को बढ़ावा देने वाले प्रमुख गंतव्यों में के रूप में कौन से देश उभरे हैं? तो ये आपके लिए आर्थिक समीक्षा का क्वेश्चन है भाई। अप्रैल से अक्टूबर 2023 के दौरान भारत के निर्यात को बढ़ावा देने वाले प्रमुख गंतव्य के रूप में कौन से देश उभरे? तो वो है नीदरलैंड, यूके और ऑस्ट्रेलिया। तो ये तीनों देश उभरे हैं। इसका उत्तर हो जाएगा उपयुक्त सभी। देखो, वित्तीय वर्ष 2023-24 के शुरुआती सात महीनों के दौरान नीदरलैंड, यूके और ऑस्ट्रेलिया भारत के निर्यात को बढ़ावा देने वाले प्रमुख गंतव्यों के रूप में उभरे हैं। वाणिज्य मंत्रालय के प्रारंभिक आंकड़े इसी अवधि के दौरान भारत के निर्यात प्रदर्शन पर इन बाजारों के सकारात्मक प्रभाव को रेखांकित करते हैं। यानी कि इस निर्यात के लिए क्या है, भारत पर क्या है, बाजारों पर सकारात्मक प्रभाव है पड़ा है। अब आपको एक पॉइंट याद रखना है कि असम सरकार ने एस ई बी ए और A H S E C के विलय को मंजूरी दे दी। अब ये होते क्या हैं, देखो, असम मंत्रिमंडल ने असम माध्यमिक शिक्षा बोर्ड एस ई बी ए यानी कि असम माध्यमिक शिक्षा बोर्ड और असम उच्चतर माध्यमिक शिक्षा परिषद, इसका याद रखना ए एच एस सी के विलय को मंजूरी दे दी। यानी कि पहले अलग अलग थी, अब दोनों को एक साथ चलाया जाएगा, इन दोनों को संस्था को, असम माध्यमिक शिक्षा बोर्ड है और असम उच्चतर माध्यमिक शिक्षा परिषद है, इन दोनों को एक साथ मिलाया जाएगा। एकीकृत इकाई को अब असम राज्य स्कूल शिक्षा बोर्ड के नाम से जाना जाए, यानी कि दोनों को एक साथ मिलाने पर है अब इनको क्या है, असम राज्य स्कूल शिक्षा बोर्ड यानी कि ए एस एस ई बी के नाम से जाना जाएगा। और इस निर्णय का उद्देश्य ये है कि राज्य में स्कूली शिक्षा की गुणवत्ता और मानकों को बढ़ाना। तो एक ही चीज अब जाना जाएगा, असम राज्य स्कूल शिक्षा बोर्ड है के नाम से इसको जाना जाएगा। तो पीडीएफ तो कोई सूचना आती है, कोई लिंक आता है, कोई नोटिफिकेशन आता है, तो ये हमारा टेलीग्राम ग्रुप है। टेलीग्राम पे आप PRATAP CLASSES सर्च करोगे, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो। रोज शाम आपको भारत और विश्व की बढ़िया तरीके से आपको बड़ी शानदार क्विज मिलती है टेलीग्राम पर। लगभग 10 से 11 क्वेश्चन आपको डेली क्विज आपको मिलती है और वो क्विज आप बढ़िया तरीके से क्या करो ताकि आपका लगभग जो इंडिया जो जीके है, वर्ल्ड जीके, वो एकदम है तैयार होता जाएगा। पिछले वीडियो क्वेश्चन क्या था, तेरह से सोलह नवंबर को विश्व पशु स्वास्थ्य संगठन क्षेत्रीय आयोग के तैंतीसवें सम्मेलन की मेजबानी किस देश ने की? तो ये की है अपने देश भारत ने। बहुत सारे विद्यार्थियों ने बड़े शानदार तरीके से जवाब दिए, उन सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। और कोई विद्यार्थी अगर हमारी जनवरी से लेकर अक्टूबर तक कोई पीडीएफ लेना चाहता है बढ़िया तरीके से, चाहे राजस्थान की लेना चाहे और या इंडिया वर्ल्ड की, तो इसके लिए आपको eight two three nine three double five three four three, इस नंबर पे पेटीएम फ़ोन पे की सुविधा है। आप पचास रुपये आपका चार्ज लगेगा। इस नंबर पे व्हाट्सएप के माध्यम से आप मैसेज करके पीडीएफ वगैरह आप ले सकते हो। तो जनवरी से लेकर अक्टूबर तक आपको पीडीएफ मिल जाएगी, चाहे आप राजस्थान करंट की लेना चाहते हो या आपको इंडिया करंट है लेना चाहते हो। तो बढ़िया तरीके से पूरे फैक्ट के साथ आपको पीडीएफ मिलेगी, उसका प्रिंट भी आप निकाल सकते हो। समान नागरिक संहिता यूसीसी को लागू करने वाला भारत का पहला राज्य बनेगा। उत्तराखंड, गुजरात, उत्तर प्रदेश, राजस्थान। इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो ये थी आपनी अपनी बढ़िया तरीके से आज अपने करंट की क्लास का अध्ययन कर लिया। सारे विद्यार्थी एक बार वीडियो को ज़्यादा लाइक शेयर करेंगे। और ये जनरल साइंस की आपके लिए टेस्ट सीरीज लगातार दी जा रही है और इसकी यूट्यूब पर भी व्याख्या आपको दी जा रही है। इसके अलावा Rajasthan police कांस्टेबल है, पूरे साल की इंडिया वर्ल्ड की है, एनसीईआरटी बुक है, सूचना सहायक की टेस्ट सीरीज चल रही है, संगणक के लिए टेस्ट सीरीज चल रही है और इसके अलावा जूनियर अकाउंटेंट की टेस्ट सीरीज है। बस आप निरंतर अध्ययन करते रहिए और ये आपको डेली मेरी क्लास आपको मिलती रहेगी। और कल संडे है, संडे के दिन आपको वीकली क्लास है मिलेगी। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।